हम लोग बात करते हैं बच्चों अभी Equation Of Continuity, जिसे हिंदी में बच्चों सांत्यता की समीकरण कहा जाता है। और उसके लिए ये लीजिए हम एक पाइप लेते हैं बच्चों, एक ऐसा पाइप, अ, जिसमें अलग-अलग पॉइंट्स पर हमको अलग-अलग क्रॉस सेक्शन मिल पाए। अब यहाँ पर बच्चों हम एक क्रॉस सेक्शन लेते हैं 1 और दूसरी जगह पर हम लेते हैं बच्चों क्रॉस सेक्शन 2। और फर्ज कीजिए बच्चों कि यहाँ जो आपने 1 पर सेक्शन लिया है बच्चों उसका क्रॉस सेक्शन एरिया है ए वन, और 2 पर जो आपने सेक्शन लिया बच्चों उसका क्रॉस सेक्शन एरिया है बच्चों ए टू। और इस जगह पर फ्लूइड के फ्लो की वेलोसिटी है we one और इस जगह पे फ्लूइड के फ्लो की वेलोसिटी है बच्चों we to. अब यहाँ पर हम इमेजिन कर लेते हैं साहब कि इसके, अ, फ्लूइड जब ये फ्लो हो रहा है तो कुछ टाइम बाद जो फ्लूइड यहाँ पर था वो चल के यहाँ से बच्चों यहाँ तक पहुँच जाता है और उतनी ही देर में फ्लूइड यहाँ से चलकर यहाँ तक पहुँच जाता है। शुरुआत में फ्लूइड कहाँ था बच्चों, इस क्रॉस सेक्शन यहाँ पर था और स-, यहाँ से चल के वो यहाँ पर आ गया। मतलब यूँ मान लेते हैं कि चलिए 1 से 1 डैश पर चला गया और इसी तरह से बच्चों उतने ही टाइम में 2 से वो 2 डैश तक चला गया। और मान लिया साहब कि इतने, अ, समय में बच्चों उसने जो है, अ, डिस्टेंस चल ली कितनी साहब, उसने चल ली बच्चों डिस्टेंस, अ, डेल्टा एक्स वन, इतनी डिस्टेंस चल ली। मैं कुछ time interval delta T suppose कर लेता हूं कि let us suppose some time interval delta T, जिसमें फ्लूइड यहां से यहां तक पहुंचा और उतने ही टाइम में फ्लूइड यहां से यहां तक पहुंचा और उतने समय में बच्चों इधर फ्लूइड ने जो डिस्टेंस चली बच्चों वो डेल्टा एक्स टू चली। अब ये जो फ्लूइड है बच्चों हमने एक आइडियल फ्लूइड माना है। यहाँ पर आइडियल फ्लूइड बच्चों जो कि इनकम्प्रेसिबल हो, जो कि नॉन विस्कस हो, जिसमें किसी तरह का कोई रोटेशनल फ्लो नहीं हो और जो कि स्टैडी फ्लो बता रहा हूँ, ये आप लोग जानते हैं। अब जब इसमें फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो इसमें जब वो लिक्विड यहाँ से यहाँ आता है तो उतने ही टाइम में फ्लूइड यहाँ से यहाँ जाता है। और जैसा कि हम बोल रहे हैं लिक्विड is incompressible, सो जितना मास फ्लूइड का यहाँ से यहाँ जाएगा बच्चों उतनी ही देर में फ्लूइड का मास यहाँ से यहाँ जाएगा, because fluid incompressible है। ऐसा नहीं है साहब कि कुछ मास उसका कंप्रेस हो गया या, अ, एक्सपांड हो गया। सो जितना मास फ्लूइड का यहाँ से यहाँ आगे बढ़ेगा बच्चों उतना ही मास यहाँ से यहाँ आगे बढ़ेगा। तो एम वन बराबर एम टू होगा। और मास क्या होता है बच्चों, मास होता है volume into density, volume into density साहब ये लीजिए। अब मान लीजिए इतने टाइम में फ्लूइड यहाँ से यहाँ कितना वॉल्यूम उसका गया बच्चों, we one volume गया। जब फ्लूइड यहाँ से यहाँ तक गया तो उसका we one volume flow हो गया, और जब फ्लूइड यहाँ से यहाँ तक गया तो उतना टाइम में उसका वॉल्यूम we to. ये वेलोसिटीज है, स्मॉल we में वेलोसिटी और ये वॉल्यूम है। ऑब्वियसली डेंसिटी दोनों जगह पर सेम आएगी। क्यों सेम आएगी? Because बच्चों फ्लूइड वही का वही है, इसलिए डेंसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा, उसके, उसके घनत्व में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आ रहा। जब हम बोलते हैं फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल है, मतलब उसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता, मतलब उसकी डेंसिटी में भी ऑब्वियसली कोई चेंज नहीं आता। तो इस तरीके से बच्चों we one बराबर क्या आ गया बच्चों, we to.
V1 बराबर V2 आ गया। और वॉल्यूम कितना है बच्चों यहाँ पर, इस पूरे सेक्शन का अगर वॉल्यूम निकाला जाए तो वॉल्यूम क्या होगा बच्चों, एरिया इनटू लेंथ। आप जानते हैं वॉल्यूम होता है एरिया इनटू लेंथ। और इसी तरीके से यहाँ पर देखा जाए तो बच्चों यहाँ पर एरिया इनटू लेंथ, इधर वॉल्यूम क्या होगा बच्चों, इस क्रॉस सेक्शन का अगर मैं वॉल्यूम निकालता हूं, यदि मैं इस क्रॉस सेक्शन का वॉल्यूम निकालता हूं तो वॉल्यूम क्या होगा, assuming it to be a cylinder बच्चों, सिलेंडर का वॉल्यूम एरिया इनटू लेंथ। लाइकवाइज यहां पर भी इसका वॉल्यूम निकालता हूं तो बच्चों वो भी एरिया इनटू लेंथ। तो इस तरीके से A one delta X one बराबर A two delta X two आ गया। सो, इस तरह से आपके पास में एक एक्सप्रेशन आ गया बच्चों। इसी को अगर थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊं, यदि मैं दोनों तरफ डेल्टा टी से डिवाइड कर दूं, यदि मैं दोनों तरफ बच्चों डेल्टा टी से डिवाइड कर दूं, ये लीजिए साहब मैंने लेफ्ट हैंड पर भी डेल्टा टी से डिवाइड कर दिया बच्चों और राइट हैंड साइड पर भी मैंने डेल्टा टी से डिवाइड कर दिया, तो मुझे कुछ ऐसी एक्सप्रेशन मिल जाएगी। और उससे मैं क्या बोल सकता हूँ बच्चों, देखिए ये ए तो एरिया हो गया और delta x upon delta t भाई distance travelled upon time taken, distance travelled upon time taken को बच्चों आप वेलोसिटी बोलते हो, distance travelled upon time taken को आप वेलोसिटी बोलते हो। तो उससे क्या आ गया बच्चों कि A one V one, A one इस एंड का क्रॉस सेक्शन था, इस पर फ्लूइड की वेलोसिटी थी वी वन, और ए टू इस एंड का क्रॉस सेक्शन था और इस पर फ्लूइड की वेलोसिटी थी वी टू. तो ए वन वी वन बराबर आ गया बच्चों ए टू वी टू। यानी कि अभी तो जैसे मैंने ये दो क्रॉस सेक्शन लिए हैं, अभी मैंने यहाँ पर ऐसा यूनिफॉर्म माना, फिर आगे चल के यूनिफॉर्म मांगा माना बच्चों। लेकिन अगर ऐसा ना होते हुए मान लीजिए कोई पाइप आपके पास में ऐसा भी हो, हर जगह पर उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है बच्चों वो लगातार सतत रूप से चेंज हो रहा हो, हर जगह पर बच्चों उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है वो लगातार चेंज हो रहा हो, तो भी आप एक बात पाएंगे बच्चों कि किसी भी मोमेंट पर इसमें मान लीजिए आप एक क्रॉस सेक्शन वन ले लें, क्रॉस सेक्शन टू ले लें, इसमें क्रॉस सेक्शन थ्री ले लें, बस ये मानना है कि फ्लूइड साहब आइडियल है, इनकम्प्रेसिबल है, इरोटेशनल है, फ्लो हो रहा है इसका स्टेडी फ्लो है और साथ में नॉन विस्कस है बच्चों। तो अगर ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और यहाँ पे वेलोसिटी we one, यहाँ पे वेलोसिटी we to, यहाँ पर वेलोसिटी we three, तो कुल मिलाकर आप एक बात पाएंगे बच्चों की ए वन वी वन बराबर ए टू वी टू बराबर बच्चों ए थ्री वी थ्री. कुल मिलाकर मैं बोल सकता हूं बच्चों कि किसी भी क्रॉस सेक्शन का अगर एरिया ए है, किसी भी क्रॉस सेक्शन का एरिया अगर ए है और उस पॉइंट पर वेलोसिटी फ्लूइड की जो है बच्चों वो वी है, तो ए और वी इन दोनों का जो प्रोडक्ट आ रहा है बच्चों कांस्टेंट आ रहा है। वन पर जितना प्रोडक्ट आ रहा है टू पर भी उतना ही प्रोडक्ट आ रहा है, वन पर जितना टू पर उतना, थ्री पर उतना, और ऐसे एन क्रॉस सेक्शंस भी आप एज्यूम कर लेते हैं तो सब पर ए और वी का प्रोडक्ट जो है बच्चों वो कांस्टेंट आएगा। इट डज मीन बच्चों की जो वी है वो एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल आएगा बच्चों, वो व्युत्क्रमानुपाती होगा।
वेलोसिटी जो है बच्चों वो एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी बच्चों। अब भाई ए और वी दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट है तो एक उधर लेके जाएंगे तो लाजमी बच्चों वेलोसिटी एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। मतलब अगर एरिया बढ़ाते जाएंगे तो वेलोसिटी कम होती जाएगी और एरिया कम करते जाएंगे तो वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। और ये बड़ा कॉमन सा एक्सपीरियंस होता है बच्चों, किसी पाइप में से पानी बह रहा और अचानक अगर मैं पाइप के मुंह को पतला कर दूं, अगर उसको मैं दबा दूं बच्चों, तो उसमें से लिक्विड ज़्यादा तेज़ी से निकलता है। ये नहीं कि लिक्विड ज़्यादा निकलता है, लिक्विड तो उतना का उतना ही फ्लो हो रहा है। हाँ भाई, उसका जितना मास यहाँ से आगे बढ़ेगा उतना ही मास यहाँ से आगे बढ़ेगा बच्चों, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। ऐसा नहीं कि ज़्यादा फ्लूइड आने लग जाएगा। पर हम जैसे गाड़ियाँ वगैरह धोते हैं या कहीं छिड़काव वगैरह करते हैं तो हम पाइप का मुंह पतला कर देते हैं, उससे फ्लूइड ज़्यादा तेज़ी से निकलता है, ज़्यादा तेज़ी से वो बौछार पड़ती है और इम्पैक्ट थोड़ा सा ज़्यादा उससे आता है। अदरवाइज फ्लूइड तो उतना का उतना ही आता है। और, अ, वेलोसिटी जैसे जैसे एरिया बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे वेलोसिटी कम होती जाएगी, एरिया कम करते जाएंगे वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। तो ये जो है बच्चों दिस एक्सप्रेशन कि ए और वी का जो प्रोडक्ट है बच्चों वो कांस्टेंट होता है या ए वन वी वन बराबर ए टू वी टू, इसी को हम कहा करते हैं बच्चों Equation Of Continuity, सांत्यता की समीकरण। और अभी आपको जितना भी आगे का फ्लूइड, अ, काइनेमेटिक्स पढ़ना बच्चों, जिसमें फ्लूइड के मोशन के बारे में पढ़ेंगे, उसमें आपको इस Equation Of Continuity की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जरूर बच्चों कॉपी कर लीजिएगा। ये मैं साइड पर खड़ा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके फटाफट इसे कॉपी कर लीजिएगा। अब हम लोग जो है बच्चों आगे बढ़ते हैं और इसी पर एक आध छोटा सा सम देख लेते हैं। बस ये जरूर ध्यान दीजिएगा बच्चों कि ये जो फ्लो है, ये जो इक्वेशन है बच्चों, ये सिर्फ और सिर्फ तभी लगा करती है बच्चों जब फ्लूइड कौन, आइडियल फ्लूइड हो, तमाम तरह की जो कंडीशंस है उनको फुलफिल करता हो। अच्छा लगे हाथ तो बच्चों मैं बता दूं आपको, देखिए आपने ये तो मास था, मास होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, डेंसिटी हर जगह सेम है, इनकम्प्रेसिबल है जैसे, तो ये आ गया बच्चों। तो ये V1 और V2, ये पहली जगह का वॉल्यूम इतना था, दूसरी जगह का वॉल्यूम इतना था, और इसे टाइम से डिवाइड कर दिया तो ये एक्चुअली वॉल्यूम है, कितना वॉल्यूम फ्लो हुआ, कितना वॉल्यूम फ्लो हुआ ये वो है, how much volume has flown, how much volume has flown, ये वो आया बच्चों। और इसे टाइम से डिवाइड कर देंगे तो ये बताएगा बच्चों rate of flow of volume. What is this? This is rate of flow of volume. तो अभी आगे चल के भी हम लोगों को जो सम्स करने होंगे बच्चों, उसमें हम डायरेक्ट जो है वो लिखा करेंगे बच्चों rate of flow. Rate of flow जो है बच्चों उससे हम लिखा करेंगे, आ, A into V. Rate of flow जो है बच्चों, बहाव की दर या प्रवाह की जो दर होगी बच्चों, आप उसे ए इंटू वी लिखेंगे। उसका बेसिकली मतलब क्या होगा, रेट ऑफ फ्लो से मतलब at what rate volume is flowing. Generally हम लोग जब रेट बोलते हैं तो मास अपॉन टाइम बोला करते हैं, पर यहाँ पर मास अपॉन टाइम नहीं है, ये रेट ऑफ फ्लो जो है बच्चों तो ये वॉल्यूम रेट फ्लो है। ये कौन सा फ्लो है बच्चों, वॉल्यूम रेट फ्लो।
वॉल्यूम रेट फ्लो। और यदि मैं इसको डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देता हूं बच्चों, ये इससे यदि मैं डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये आ जाएगा बच्चों मास रेट फ्लो। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि यूनिट टाइम में एक सेकंड में उसका कितना वॉल्यूम फ्लो हुआ तो वो ये है बच्चों, और यूनिट टाइम में उसका कितना मास फ्लो हुआ तो आपने डेंसिटी का मल्टीप्लाई कर दिया। आई रिपीट, यूनिट टाइम में उसका कितना वॉल्यूम फ्लो हुआ तो एरिया इंटू वेलोसिटी, और यूनिट टाइम में उसका कितना मास फ्लो हुआ तो area into velocity into density. बच्चों इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। मैं फिर बोल रहा हूँ, मैं साइड में खड़ा हूँ बच्चों, अगर नहीं लिखा हो तो इसे कॉपी कर लीजिएगा। इस पर एक छोटा सा सरल सा आसान सा हम सम कर लेते हैं बच्चों। ये लीजिए साहब, आपको एक पाइप दे रखा है बच्चों, इस तरह का एक पाइप दे रखा है और इसमें आपको दो क्रॉस सेक्शन दे रखे हैं। क्रॉस सेक्शन ये रहा वन और एक क्रॉस सेक्शन टू, और ये गिवन है कि टू पर जो रेडियस है वो वन के क्रॉस सेक्शन की थर्ड है। टू पर जो रेडियस बन रही है बच्चों वो वन के क्रॉस सेक्शन के वन थर्ड बन रही है, और यहाँ पर लिक्विड का जो फ्लो हो रहा है बच्चों उसकी वेलोसिटी है बच्चों thirty metre per second. How much it is? Thirty metre per second. तो यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी जरा जल्दी से बताइए। वीडियो को पॉज करके कर लीजिए बच्चों, बिल्कुल लुच्चा सा क्वेश्चन दिया है मैंने, कर भी लिया होगा बच्चों। बड़ा सिंपल सा है कि यहाँ पर थर्टी है तो यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, क्या करेंगे हम लोग। हम लोग एक बात जानते हैं बच्चों की ए वन we one बराबर ए टू we to, और इधर जो एरिया होगा वो होगा पाई आर वन स्क्वायर। भाई एरिया होता है बच्चों पाई आर वन स्क्वायर और वेलोसिटी है थर्टी, और सेकंड टाइम पर गए बच्चों तो वो पाई are to square और velocity has to be found. इस जगह पर area pi r one square into velocity, इस जगह पर area pi r two square into velocity. अभी पाई पाई तो कैंसिल हो गए बच्चों, और ये r one square into thirty, और जहां तक are to का सवाल है बच्चों that you can find here is r one over three और उसका स्क्वायर इंटू we to. ये आर वन स्क्वायर है इंटू थर्टी है और ये बच्चों are to मतलब आर वन बाय थ्री, और ये अब आप इसको सॉल्व करके देख लीजिए, आर वन स्क्वायर से आर वन स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, नाइन इंटू थ्री थर्टी, मतलब वेलोसिटी जो आएगी बच्चों वो कितनी आएगी two seventy metre per second. Obvious सी बात, एक तो आप समझ सकते हैं बच्चों कि यहाँ के कंपैरिजन में यहाँ वेलोसिटी ज़्यादा होगी क्योंकि एरिया कम कर दिया, और एरिया अगर मैंने कम कर दिया तो वेलोसिटी जो है बच्चों वो बढ़ जाएगी। अगर मैंने एरिया कम कर दिया तो वेलोसिटी बढ़ जाएगी, बिल्कुल सिंपल सी बात है बच्चों। एक और बात मैं आपको यहाँ पर बताऊं, चलो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारे पास में यहाँ पर एक पाइप है बच्चों, उससे मैंने इस तरह से दो पाइप्स निकाले, एक पाइप ये निकाला और एक पाइप मैंने ये निकाला। ये लीजिए, इस तरह से मैंने लिया बच्चों। और यहाँ पर आपको बोल रखा है कि इधर एरिया है ए और इधर लिक्विड की वेलोसिटी है we not, और यहाँ पर एरिया है साहब ए ओवर थ्री और यहाँ पर वेलोसिटी है टू we not.
आपको क्या बोला बच्चों, इस पाइप से दो पाइप निकाले मैंने, इधर एरिया है ए, वेलोसिटी है we not, इधर एरिया है ए बाय थ्री, वेलोसिटी है टू we not, और यहाँ आपको बोल रखा है कि ये जो पाइप आपको दिख रहा है बच्चों, इसका एरिया है टू ए बाय थ्री, कितना है बच्चों, टू ए बाय थ्री। यहाँ पर फ्लूइड की वेलोसिटी क्या होगी कैलकुलेट करके बताइए। मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आ गया। यहाँ पर एरिया ए है, वेलोसिटी we not है, यहाँ पर एरिया ए बाय थ्री, वहाँ पर वेलोसिटी टू we not, यहाँ पर area two A by three, velocity V कितनी आएगी बच्चों, फटाफट we not की टर्म्स में आंसर बताइए। वीडियो को पॉज कीजिए कीजिए। अब क्या होगा बच्चों, देखिए यहाँ पर अपन क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग एक बात समझ सकते हैं बच्चों, यहाँ एक ही पाइप नहीं है, एक पाइप से दो तीन पाइप निकले हैं, लेकिन एक बात तो अवश्यम भावी रूप से तय है बच्चों कि जितना मास यहाँ से आएगा उसमें से कुछ मास इधर चला जाएगा, कुछ मास इधर चला जाएगा। जब फ्लूइड यहाँ से फ्लो हो रहा है तो some mass is going there, some mass is going there. तो अगर मान लीजिए जैसे यहाँ से, आ, जो है एम वन मास गया तो उधर कितना हो जाएगा बच्चों, उसमें से उधर एम टू गया और इधर एम थ्री गया। तो फ-, अ, law of conservation of mass को हम फॉलो करते हैं। ये एक्चुअली अगर देखा जाए बच्चों तो ये law of conservation of mass पर ही बेस्ड है। अगर आपसे कोई पूछ देता है कि Equation Of Continuity किस फैक्ट पर बेस्ड है बच्चों, तो it is based upon the law of conservation of mass, special case of law of conservation of mass, जिसमें मास फ्लो हो रहा है, जिसमें मास बह रहा है, उसका प्रवाह हो रहा है। Anyways, so what mass is going ahead, that is going ahead, that is going here. और फिर मास आप दोनों तरफ डेंसिटी से मल्टी डिवाइड कर देंगे, मास को डेंसिटी से डिवाइड करने पर वॉल्यूम आ जाएगा। तो अभी या फिर यूँ बोल दिया जाए कि रेट ऑफ फ्लो जितना इधर होगा वो बटेगा बच्चों, तो उस बेसिस पर आप क्या बोल सकते हैं, इधर जो आएगा वो आएगा A into V naught, A into V naught, और उधर अगर आप देखेंगे बच्चों तो A by three into two V naught और इधर two A by three into V. I repeat, यहाँ पर जो आएगा बच्चों वो एरिया इंटू वेलोसिटी आएगा। हम रेट ऑफ फ्लो, फिर से बोल रहा हूं बच्चों, rate of flow area into velocity जो होगा बच्चों that will represent volume rate flow, और मास रेट फ्लो जो होगा वो ए वी रो होगा। Anyways, so volume rate flow, जितना वॉल्यूम इधर आएगा बच्चों उसमें से कुछ कुछ इस तरह से बढ़ जाएगा। और अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, ऑफकोर्स यहाँ पर कैंसिल हो रहा है बच्चों, ए कॉमन निकाल के कैंसिल हो गया, और ये थ्री दोनों के डिनोमिनेटर में इधर ले आइए, three V naught is equal to बच्चों two V naught plus two V, और इसमें से इसको माइनस कर देंगे बच्चों तो we not, और यहाँ से वी की वैल्यू जो आएगी बच्चों वो आएगी वी नॉट बाय टू। देखिए थ्री दोनों के डिनोमिनेटर में है, दोनों के डिनोमिनेटर में थ्री यहाँ चला जाएगा बच्चों, और टू, पहले तो टू we not को आप इधर माइनस कर दीजिए और फिर उसके बाद में टू से डिवाइड कर दीजिए, या टू कॉमन निकाल के भी आप डिवाइड कर सकते हैं, बात एक ही पड़ेगी बच्चों। वेलोसिटी कितनी आ रही है, वी नॉट बाय टू। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था ये बच्चों।
जब जब एरिया बढ़ाएंगे वेलोसिटी कम होगी। और इसका बड़ा कॉमन सा उदाहरण एक बताता हूं बच्चों मैं। अगर जो नदियां काफ़ी गहरी होती है, जो काफ़ी डीप रिवर्स होती है बच्चों, वो धीरे धीरे फ्लो होती हैं, लेकिन जो नदियां ज़्यादा गहरी नहीं होती उनके फ्लो होने की स्पीड जो होती है बच्चों वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है, क्योंकि अगर ज़्यादा गहरी नदी है तो उसको एरिया ज़्यादा मिल रहा है बच्चों, और एरिया ज़्यादा मिल रहा है तो वेलोसिटी कम होगी। लेकिन अगर कोई रिवर ज़्यादा डेप्थ वाली नहीं है तो उसको फ्लो होने के लिए एरिया कम मिलेगा, और एरिया कम मिलेगा तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी।